Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग CTET previous year online exam 2023 के फर्स्ट शिफ्ट के CDP के पेपर को सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा जो पेपर 29 दिसंबर 2022 को हुआ था उसका CDP का फर्स्ट पेपर आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आपने 28 दिसंबर के पेपर्स को सॉल्व नहीं किया है, नहीं देखा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है। इससे पहले के सारे पेपर आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक में जा कर के देख सकते हैं। साथ ही यदि आपको दिसंबर 2021 और 2022 वाले ऑनलाइन एग्जाम के पेपर्स सॉल्व करने हैं तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वो वीडियोज़ भी आप लोग देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सारे पेपर्स और सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। साथ ही यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट अवश्य कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थूल गत्यात्मक कौशल का उदाहरण है? नंबर वन, चित्र बनाने के लिए पेन पकड़ना। टू, कागज को आड़ा टेढ़ा जिग जैग तरीके से काटना। थ्री, धागे में माला पिरोना। फोर, खंबे की तरह फुटबॉल को लात से धकेलना। तो यहाँ पर right answer option number four हो जाएगा, खंबे की तरफ फुटबॉल को लात से धकेलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बच्चे का विकास डैश से की ओर बढ़ता है। नंबर वन, केंद्र से बाहर। टू, पैर सिर। थ्री, विशिष्ट सामान्य। फोर, जटिल सरल। तो बच्चों का जो विकास है वो केंद्र से बाहर की ओर बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, अभिकथन ए है, बच्चे का समाजीकरण, वन मिनट, बच्चे का समाजीकरण सर्वप्रथम परिवार में उसके माता पिता द्वारा होता है। कथन ए हमारा बिल्कुल सही है। कारण आर है, परिवार बच्चों के समाजीकरण का प्राथमिक कारक है। आर वाला भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three, option number इसका थ्री हो जाएगा फ्रेंड्स, सॉरी ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा पहला, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा तीन से छः वर्ष की आयु वाले बच्चों को सिखानी चाहिए? नंबर वन संरक्षण, टू अनुक्रमता, थ्री सांकेतिक प्रतिनिधिकरण, फोर तार्किक अनुप्रयोग। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर थ्री सांकेतिक प्रतिनिधिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे किस अवस्था में वस्तुओं को श्रेणियों में व्यवस्थित करने में सक्षम होते हैं? नंबर वन संवेदी गामक अवस्था, टू पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, थ्री मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, फोर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो हमारा right answer option number three हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, डैश का प्रयोग जीन पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक मानसिक अवधारणाओं के वर्णन के लिए किया गया था। नंबर वन पार, टू वस्तु स्थायित्व, थ्री स्कीमा, फोर समीपवर्ती विकास का क्षेत्र। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number three schema. Schema का प्रयोग जीन पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक मानसिक अवधारणाओं के वर्णन के लिए किया गया था। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं इनमें से आपके क्वेश्चंस काफ़ी एग्जाम में फंसने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप किए बिना लास्ट तक देखते रहिएगा। हो सकता है आपके इसी से काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में फंस जाएं, क्योंकि पिछली बार भी जो अभी दिसंबर और जनवरी फरवरी में ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसमें काफ़ी क्वेश्चंस इससे पहले वाले पेपर्स के फंसे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, रजनी अपने दोस्तों के कार्यों को जैसे को तैसा मानसिक के आधार पर जांच करती है जांचती है। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार वर्तमान में रजनी संज्ञानात्मक नैतिक विकास के किस स्तर पर है? नंबर वन परंपरागत, टू पूर्व परंपरागत, थ्री उत्तर परंपरागत, फोर औपचारिक परंपरागत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू पूर्व परंपरागत स्तर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, जब विद्यार्थी किसी प्रश्न का हल खोजने के दौरान समस्या का समाधान करते हैं तो अध्यापक विद्यार्थियों को किस तरह पाठ प्रदान करते हैं? नंबर वन उनमें असफलता का भय पैदा करके, टू उन्हें प्रश्न का आधा समाधान प्रस्तुत करके, थ्री प्रश्न में कुछ विकर्षण जोड़कर, फोर उन्हें अपने विचारों की शाब्दिक अभिव्यक्ति करने के लिए निरुत्साहित करके। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर टू उन्हें प्रश्न का आधा समाधान प्रस्तुत करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सिद्धांतवादी और उनके द्वारा प्रतिपादित विचार का सही युग्म चुनिए। नंबर वन लेव वाइगोत्स्की सांस्कृतिक उपकरण, हार्वर्ड गार्डनर जी घटक बुद्धि, जीन पियाजे पाड़, लॉरेंस कोलबर्ग संवेगात्मक परिपक्वता। तो यहाँ पर कौन सा युग्म सही है? तो हमारा right answer option number one हो जाएगा लेव वाइगोत्स्की सांस्कृतिक उपकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, एक प्रगतिशील कक्षा किसे समुन्नत करती है? नंबर वन ज्ञान सृजन की चाह, टू विद्यार्थियों में परस्पर विमुखता का भाव, थ्री सामाजिक संदर्भों के से अलगाव, फोर विषय वस्तु का कंठस्थीकरण। तो इसका right answer option number one हो जाएगा ज्ञान सृजन की चाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, मधुलिका नृत्य और योग कला में निपुण है। हार्वर्ड गार्डनर के अनुसार उसके पास किस प्रकार की बुद्धि उच्च स्तरीय है? नंबर वन अंतःवैयक्तिक, टू अंतर्वैयक्तिक, थ्री शारीरिक गति संवेदी, फोर संगीतात्मक। तो उसके पास कौन सी किस प्रकार की बुद्धि उच्च स्तरीय है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री होगा शारीरिक गति संवेदी बुद्धि। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक प्रश्न उत्तर सत्र के दौरान एक अध्यापक केवल लड़कों को ही अपने भ्रम व प्रश्न पूछने के अवसर दे रहा है। यह प्रत्यक्ष रूप से किसकी प्रस्तुति है? नंबर वन, जेंडर सशक्तिकरण की, टू, जेंडर समानता की, थ्री, जेंडर पक्षपात की, फोर, जेंडर समतुल्यता की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, जेंडर पक्षपात की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अधिगम दर में व्यक्तिगत विभिन्नताएं किसका परिणाम है? नंबर वन, केवल आनुवंशिकता का, टू, केवल पर्यावरण का, थ्री, आनुवंशिकता व पर्यावरण दोनों का, फोर, ना तो आनुवंशिकता और ना ही पर्यावरण का। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, आनुवंशिकता व पर्यावरण दोनों का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, आकलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही है? नंबर वन, आकलन मानकीकृत परीक्षणों द्वारा किया जाना चाहिए। टू, रचनात्मक आकलन केवल निर्देशन के अंत में होता है। थ्री, मानदंड संदर्भित परीक्षण मानकों को निष्पादन तुलना का सामान्य स्तर मानकर इस्तेमाल करते हैं। फोर है, अधिगम के लिए आकलन विद्यार्थियों द्वारा स्व आकलन को भी शामिल करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर, अधिगम के लिए आकलन विद्यार्थियों द्वारा स्व आकलन को भी शामिल करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विद्यार्थियों के समालोचनात्मक चिंतन का आकलन करने के लिए अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका चयन करना चाहिए? नंबर वन, खुले अंत वाले बे प्रश्न जिनमें अपसारी चिंतन शामिल है। टू, बे प्रश्न जिनका उत्तर हाँ या ना में है। थ्री, एक शब्द के जवाब वाले प्रश्न। फोर, बे प्रश्न जिनमें केवल घोषणात्मक ज्ञान का प्रत्ययस्मरण शामिल है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, खुले अंत वाले बे प्रश्न जिनमें अपसारी चिंतन शामिल है। फ्रेंड्स, हमारे CDP के पंद्रह क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं और ये हमारे CDP के नॉर्मल क्वेश्चंस थे। अब हमारा शुरू हो जाएगा यहाँ से पेडागोजी का। सोलहवें नंबर से लेकर के तीस नंबर तक हमारे पेडागोजी के क्वेश्चंस होंगे। चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इसको भी कंप्लीट करते हैं। सोलहवें नंबर का क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा में किसकी आवश्यकता है? नंबर वन, मानकीकृत पाठ्यचर्या की, टू, रूढ़िबद्धताओं को बढ़ावा, थ्री, अगम्य इमारती ढांचा इमारती ढांचा, फोर, विविधता को स्वीकृति। तो इसका right answer option number four हो जाएगा, विविधता को स्वीकृति देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अभिकथन ए, सुविधा वंचित समूह से आने वाले विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को संबोधित करने के लिए अध्यापक को उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों को जानना चाहिए। ये वाला हमारा कथन सही है। कारण आर है, पाठचर्या की अभिकल्पना औसत विद्यार्थियों को ध्यान में रखकर करनी चाहिए। कारण आर हमारा गलत है। हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ए सही है लेकिन आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, पठन वैकल्य किस प्रकार की विकलांगता है? नंबर वन, अधिगम विशिष्ट, टू, संवेदी, थ्री, व्यवहारात्मक, फोर, गत्यात्मक। तो पठन वैकल्य किस प्रकार की विकलांगता है? तो इसका right answer option number one हो जाएगा, अधिगम विशिष्ट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से कौन सा स्वालीनता विकार का विशिष्ट लक्षण है? नंबर वन, बाधित संप्रेषण। टू, दिनचर्या में परिवर्तन के लिए आग्रह। थ्री, उच्च स्तरीय शब्द भंडार। फोर, परिवेश में परिवर्तन के लिए प्रतिरोध। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, बाधित संप्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कक्षा में विभिन्न योग्यताओं वाले शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे की जा सकती है? नंबर वन, श्रेणीबद्ध कठिनाई के कार्य देकर। टू, मानकीकृत निर्देश देकर। थ्री, केवल सामान्य शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को संबोधित करके। फोर, विभिन्न आवश्यकताओं वाले शिक्षार्थियों की उपेक्षा करके। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन होगा, श्रेणीबद्ध कठिनाइयों कठिनाई के कार्य देकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अधिगम तब अधिक अर्थपूर्ण होता है जब विषय वस्तु को डैश रूप में प्रस्तुत किया जाता है। नंबर वन, संदर्भ से हटकर। टू, अप्रासंगिक। थ्री, बहुत ही अमूर्त। फोर, संयोजित। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा फोर, संयोजित। अधिगम जब तब अर्थपूर्ण अधिक अर्थपूर्ण होता है जब विषय वस्तु को संयोजित रूप से प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, अंतरिक्ष की अवधारणा समझाते समय एक अध्यापक ने महसूस किया कि विद्यार्थियों में इस विषय को लेकर अनेक भ्रांतियां हैं। अध्यापक की इस स्थिति के प्रति क्या प्रतिक्रिया होनी चाहिए? नंबर वन, सीधे सीधे उन भ्रांतियों को अस्वीकृत करना चाहिए। टू, इन भ्रांतियों के प्रति विद्यार्थियों के तर्क जानने चाहिए। थ्री, विद्यार्थियों को सही जानकारी कंठस्थ करने के लिए निर्देश देना चाहिए। फोर, नकारात्मक पुनर्बलन का प्रयोग करते हुए इन भ्रांतियों को मिटा देना चाहिए। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इन भ्रांतियों के प्रति विद्यार्थियों के तर्क जानने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, विद्यार्थियों को किसी भी अवधारणा के बारे में समझाते हुए निम्न में से किस बात का ध्यान रखना चाहिए? नंबर वन है विद्यार्थियों में सीखने के लिए तत्परता, सही हो जाएगा। दूसरा है विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ, दूसरा भी सही है। तीसरा विद्यार्थियों द्वारा चयनित अधिगम शैलियाँ, तीसरा भी सही होगा। तो हमारा right answer one two three तीनों हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा option number four. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, रमेश विज्ञान विषयों को पढ़ाते समय अन्वेषण, प्रयोग, विभिन्न व्यावहारिक गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को नया ज्ञान व समझ बनाने के अवसर प्रदान करता है। वह डैश को बढ़ावा देना चाहता है। नंबर वन, वैज्ञानिक तर्क, बिल्कुल सही है। दूसरा है तार्किक चिंतन, दूसरा भी सही है। तीसरा कंठस्थीकरण, ये नहीं होगा। चौथा अनुकरण, ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा पहला और दूसरा। तो पहला और दूसरा दिया है ऑप्शन नंबर वन में। ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से अध्यापक द्वारा अपनाई गई कौन सी विधि अधिगम प्रक्रिया में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को कम महत्व देती है? नंबर वन व्याख्यान, टू पूछताछ, थ्री चर्चाएं, फोर खोज अन्वेषण। तो कम महत्व देती है तो इसका में कम महत्व देने वाली हो जाएगी व्याख्यान, ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन, अभिकथन ए है, आंतरिक प्रेरणा एक बच्चे को स्वेच्छा से अपनी आंतरिक खुशी के लिए काम करने को प्रेरित करती है। ए वाला सही है। कारण आर है, शिक्षक को आंतरिक रूप से अभिप्रेरित करने के स्थान पर विद्यार्थियों को बाह्य रूप से अभिप्रेरित करना चाहिए। आर वाला गलत हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ए सही है, आर गलत है, तो हमारा आंसर हो जाएगा option number three. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, प्रभावशाली समस्या समाधान में किसके बहिष्करण की आवश्यकता है? नंबर वन कार्यात्मक स्थिरता, टू अपसारी चिंतन, थ्री केंद्रीय केंद्रित ध्यान, फोर सादृश्यमूलक चिंतन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन कार्यात्मक स्थिरता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्यात्मक स्थिरता के बहिष्करण की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, एक विद्यार्थी अपनी असफलता का कारण अपनी योग्यता की कमी को मानता है। वह योग्यता को स्थायी मानता है और मानता है कि योग्यता प्रयासों द्वारा प्रभावित नहीं होती है। यह विचारदशा किस स्थिति को जन्म दे सकती है? नंबर वन अधिगम असहायता, टू मस्तिष्क सुघट्यता, थ्री उच्च स्तरीय स्व अस्मिता, फोर संबद्धता का भाव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन अधिगम असहायता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, अवधारणाओं को इस तरह से प्रस्तुत करना चाहिए जो नंबर वन विद्यार्थियों में सफलता के प्रति चिंता पैदा करे, टू उनके पूर्व ज्ञान और स्कीमा को क्रियाशील करे, थ्री उन्हें अप्रासंगिक सूचनाओं के माध्यम से विकर्षित करे, फोर केवल उच्चतर अधिगम योग्यता वाले विद्यार्थियों की मदद करे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अवधारणाओं को इस तरह से प्रस्तुत करना चाहिए जो उनके पूर्व ज्ञान और स्कीमा को क्रियाशील करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, घोषणात्मक ज्ञान नंबर वन किसी घटना के घटित होने की प्रक्रिया की व्याख्या करता है, टू युक्तियों के प्रयोग के बारे में समझ की व्याख्या करता है, थ्री मुख्यतः ज्ञान के क्या और कौन पहलुओं के बारे में जानता है, फोर की समस्या समाधान प्रक्रिया में कोई भूमिका नहीं है। तो राइट आंसर option number three हो गया। घोषणात्मक ज्ञान मुख्यतः ज्ञान के क्या और कौन पहलुओं के बारे में जानना है। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।